BEO एक नई वैकेंसी जो कि उत्तर प्रदेश में लॉन्च हुई है, जो कि एक बहुत महत्वपूर्ण पद है। आप सब लोग इस पद की गरिमा को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। जो लोग भी इस पद के लिए एलिजिबल हैं, संस्थान उनके तैयारी में योगदान देने के लिए एक बैच लॉन्च कर रहा है। फ्रैंकली आपसे बात करना जरूरी होता है कि यह एक डेमो क्लास है, एक प्रमोशनल क्लासेस है जो हम लोग प्रोवाइड करते हैं, जैसा कि आप लोग हर चीज़ को अच्छी तरह से जानते हैं। तो उसी एक उद्देश्य में हम लोग यहाँ पर जैसे कि तमाम यहाँ पर इस विषय, इस इस वैकेंसी की रूपरेखा के आधारित विषयों की विस्तृत जानकारी आपको alok sir के माध्यम से, एक वीडियो के माध्यम से मिल चुका है। अब उसी की रूपरेखा में, उसी सीक्वेंस में हम सभी जितने भी विषय विशेषज्ञ हैं वो सब लोग अपने अपने सब्जेक्ट्स के माध्यम से आपसे लगातार इंटरेक्ट करते रहेंगे। जैसा हमेशा आपने हर बैच में अपना सहयोग दिया है, आप लोग हमेशा हर चीज़ को सराहा है, उसी का पूरी, उसी की पूरी अपेक्षा रहेगी कि अगर हम लोगों ने आपके साथ न्याय किया है, हम लोगों ने चीज़ों को अच्छी तरह से आपसे कमिटेड वे में आपके साथ चीज़ों का निर्वाह किया है, तो आप जरूर हर चीज़ को जो है प्रमोट करेंगे, हर चीज़ को अच्छी तरह से लेंगे। आपको संपूर्ण सिलेबस की, संपूर्ण पाठ्यक्रम की जानकारी alok sir ने अपने वीडियो के माध्यम से दे दिया है। उस पाठ्यक्रम में एलिमेंट्री मैथमेटिक्स के साथ साथ रीजनिंग कोर्स भी आपके साथ इन्वॉल्व है। मैथमेटिक्स का पोर्शन मैं संदीप तिवारी, आप सब लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि हम लोग लगातार इस प्लेटफॉर्म पर मैथ्स का सब्जेक्ट एक दूसरे के साथ यहाँ पर कोऑर्डिनेट करते आए हैं। हम मैथ्स का सब विषय आपको पढ़ाते रहे हैं और आप लोगों ने अच्छी तरह से इसका अनुभव भी किया है। रीजनिंग का विषय, उसके लिए भी आप पूरी तरह से जानते हैं कि ravi sir एक अच्छे लेवल पर, एक बड़े लेवल पर आपको रीजनिंग के साथ आपसे मिलते रहे हैं। हालाँकि अभी ravi sir इस समय उपलब्ध नहीं है संस्थान में, उनकी नानी जी का देहांत हो गया और हम सब लोग उसके लिए जो है शोकग्रस्त हैं। लेकिन उसी के उसी के पर्पज से ravi sir थोड़ा सा अपने घर पर समय परिवार के साथ व्यतीत कर रहे हैं, जिसकी वजह से अभी आज के दो चार दिनों तक हमारे साथ उपलब्ध नहीं रहेंगे। लेकिन जैसे ही वहाँ की प्रक्रिया संपूर्ण हो जाती है, वो आपके साथ तुरंत आकर के अपनी क्लासेस के माध्यम से, और एक आप ravi sir का योगदान जानते हैं अच्छी तरह से, केवल रीजनिंग विषय से नहीं, वो करंट अफेयर्स के साथ भी आपके साथ मिलते रहे हैं और आप सबकी परीक्षा में योगदान देते रहे। समय ज़्यादा जाया नहीं कराया जाए, जिससे कि पाठ्यक्रम पर, कोर्स पर, इन सब पे विस्तृत जानकारी, विस्तृत डिस्कशन के साथ क्लास को कंटिन्यू किया जाए। तो चलिए इसी उम्मीद के साथ कि आप सब चीज़ों को अच्छी तरह से एक्सेप्ट करेंगे, समझेंगे और हर बात की तरह, हर हर बार की तरह इस बार भी अपना पूरा सपोर्ट हमको प्रोवाइड करेंगे। शुरुआत करते हैं। देखिए, हमारे आज के इस क्लास की, इस वीडियो का माध्यम या अप्रोच क्या है, इसके बारे में पहले से बता दूँ। मेरा यह जो आज का पहला लेक्चर आपको मैथमेटिक्स का मिल रहा है, गणित का मिल रहा है, BEO 2020 की वैकेंसी के लिए, जो कि आपके लिए जो है 309 पदों पर आयोग से आयोजित की जानी है। और यह 309 पद बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर हम इसमें एक पद की अपनी सुनिश्चित, अपनी सीट की भागीदारी को निभाना चाहते, देना चाहते हैं, तो जरूरत है हमें एक अच्छे प्रकार की स्ट्रेटजी की, एक अच्छे बेहतर प्लानिंग की और अच्छी एक तैयारी की, जो कि हमें यहाँ पर एक पद सुनिश्चित करने में योगदान देगी।
BEO 2019 के इस प्रीलिम्स एग्जाम की प्रिपरेशन को हम लोग यहाँ पर आज की इस क्लास के माध्यम से कंटिन्यू कर रहे हैं, जिसमें एलिमेंट्री मैथमेटिक्स आपको दिया गया है सामान्य अध्ययन के इस विषय में रीजनिंग के साथ। हम लोग सबसे पहला काम एलिमेंट्री मैथमेटिक्स में या पूरे एलिमेंट्री मैथमेटिक्स जो कि कक्षा 10 स्तर का दिया है उसके रूपरेखा को समझेंगे, उसमें प्रश्नों की गंभीरता को समझेंगे, उसमें तरीकों को समझेंगे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, और लगातार अगले वीडियो के माध्यम से आपको लेक्चर टू लेक्चर हर एक चीज प्रोवाइड करते रहेंगे। तो शुरुआत हम सबसे पहले यहाँ पर करेंगे आपको विषय के साथ सबसे पहले, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मैथ का सब्जेक्ट है, गणित का सब्जेक्ट है, और हर एक छात्र जो कि इस प्रकार की प्रिपरेशन करता है गणित को लेकर के बड़ा भयभीत रहता है। गणित में हम लोग लगातार इस प्रॉब्लम को फेस करते आए हैं कि हमारे सामने वो एक जेंट्री जो कि दोनों प्रकार की होती है, हम लोग अच्छी तरह से बात को अनुभव करते रहे हैं हमेशा कि हम में से बहुत सारे लोग की मैथमेटिक्स बड़ी अच्छी होती है, कुछ लोगों की बहुत ही वीक होती है, हर प्रकार के लोग इस परीक्षा में पार्टिसिपेट करेंगे। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पर थोड़ी सी स्ट्रैटेजी के साथ मैथ की प्रिपरेशन कर लें तो मुझे एकदम से पूरा विश्वास है कि जो 20 से 25 क्वेश्चन आने वाले हैं, हर एक प्रश्न की एक वैल्यू अपन को समझ में आ रही होगी, क्योंकि ढाई नंबर का प्रश्न है। अगर हम इस 20 से 25 में 75 से 80 परसेंट तक के क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कवर कर पाते हैं तो हम लोग एक अच्छी जो है अपनी योजना को कंटिन्यू कर पाते हैं, एक अच्छी योजना को यहाँ पर प्रेजेंट कर पाते हैं। तो मैं आपको पूरा उम्मीद, पूरी विश्वास दिलाना चाहूंगा कि अगर आप प्रॉपर वे में इस स्ट्रैटेजी के साथ प्रॉपर तरीके से आप कंटिन्यू करते हैं तो मुझे पूरा विश्वास है कि मैं एक लेवल आपका बनाने का बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। मैं एकदम से बेस से जहां से शुरुआत होती है एक्चुअली वहां से हम लोग यहां पर कंटिन्यू करेंगे। इस क्लास के माध्यम से शून्य लेवल से लेकर के हम शिखर तक पहुंचने की पूरी कोशिश करेंगे, जिससे कि आपको इस मैथ की गंभीरता को अच्छी तरह से आप समझ पाएं। क्योंकि आप जिस एक पद को पाने की कोशिश कर रहे हैं उस पद में केवल जरूरत यहाँ पर पद को पाना ही नहीं, पद का निर्वाह करना है। और आपको अच्छी तरह से पता है कि अगर हर विषय, हर कोर्स के साथ या हर एक तैयारी के साथ मैथमेटिक्स जोड़ा गया तो कहीं ना कहीं उसका उपयोग आपके जीवन में भी है और आपकी जो है आपके प्रोफेशनल जीवन में भी है। दोनों प्रकार के जीवन में मैथ का उपयोग हम लोग करते हैं। ये 20 से 25 क्वेश्चन हमारी इस परीक्षा के इस प्रिपरेशन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे जो मैथ की रूपरेखा है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि आपने कोर्स को देखा होगा कि जो गणित है उसको तीन रूपों में भागा गया है, भाग तीन भागों में बांटा गया है। यहाँ पर जनरली हम लोग जब मैथ पढ़ाते हैं तो हम कहते हैं कि मैथ एक्चुअली तीन रूप में नहीं बल्कि दो रूप में होती है। हम लोग जब पढ़ते हैं किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशंस के लिए तो हम कहते हैं गणित दो रूपों में बटी होती है। एक तो अर्थमेटिक, लोग अंकगणित को लेते हैं जिसको अंकगणित कहते हैं हम लोग यहाँ पर जनरली। दूसरा हम लोग यहाँ पर एडवांस की बात करते हैं, और आप सब लोग भी शब्द से अछूते नहीं हैं। आप सब लोग कभी ना कभी कोई ना कोई प्रिपरेशन करे हैं और अंकगणित और एडवांस की कार्यशैली को आप अच्छी तरह से जानते हैं। आप अच्छी तरह से समझते हैं कि अंकगणित में क्या-क्या विषय, क्या टर्म आते हैं और एडवांस में कौन-कौन से टर्म आते हैं। बट यहाँ पर अन्य वैकेंसीज की तरह यहाँ पर भी देखिए आपको जो है तीन भागों में आपके, जैसे आप स्ट्रक्चर अपना कोर्स का देखेंगे तो अंकगणित दिखेगा, बीजगणित दिखेगा और रेखा गणित दिखेगा।
वो भी बेस्ड ऑन टेंथ स्टैंडर्ड। इसमें कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि हर परीक्षा का जो स्टैंडर्ड है वो टेंथ ही तो है। कुछ चीजें अब आजकल टेंथ स्टैंडर्ड भी आसान नहीं रह गया है, कुछ चीजें ऐसी हो गई हैं जो कि पहले के ट्वेल्थ स्टैंडर्ड को अब टेंथ स्टैंडर्ड में कन्वर्ट कर दिया गया है, इसलिए थोड़ा सा इन सब चीजों की गंभीरता को लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हालाँकि हम हवा नहीं बनाएँगे, हम चीजों को बड़ी ही ईजी वे में लेके चलने की कोशिश करेंगे, तो इसलिए यहाँ पर आपको इससे बहुत डरने की जरूरत नहीं। हम एक एक टॉपिक की वैल्यूएशन, एक एक टॉपिक की इंपॉर्टेंस को हम लोग आपसे डिस्कस करेंगे। मैं आपको एक एक चीज एक्सप्लेन करते चला जा रहा हूँ, आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर चीजों को समझिएगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा अंकगणित की, जिसको अर्थमेटिक कह रहे हैं, जिसकी शुरुआत, क्योंकि मैथ है तो आप सबको अच्छी तरह से पता है कि अगर हम लोग गणित पढ़ने चल रहे हैं, वो भी उसमें अंकगणित, तो अंकगणित मुख्यतः दो चीजों से बना होता है, आप सबको इसकी जानकारी होनी चाहिए। एक तो संख्या से, एक तो प्रतीक से। दो ही मुख्य चीजें यहाँ पर गणित के लिए इंपॉर्टेंट होती है, संख्या और प्रतीक। आप सबको अच्छी तरह से पता है, तमाम अन्य भाषाओं की तरह गणित भी एक प्रकार की एक ऐसा मीडियम है जो हमारे अंदर एक ऊर्जा देता है, हमको एक अप्रोच प्रोवाइड करता है, और वह अप्रोच, वह ऊर्जा जो हमको प्राप्त होती है, वह दुनिया में किसी भी समस्या को हल करने में हमारी मदद करती है। वह समस्या चाहे जिस प्रकार की हो, अगर वह कैलकुलेटिव है, जिसमें गणना की जा सकती हो, तो हर इस समस्या को एक रूप देने के लिए समीकरण की आवश्यकता होती है, इक्वेशन की रिक्वायरमेंट होती है, और वह इक्वेशन डिपेंड करता है दो चीजों पर, संख्या पर और प्रतीक पर। संख्या आप सबको अच्छी तरह से पता, और इस संख्या के बारे में हम डिटेल डिस्कशन आपसे करेंगे, एक एक फैक्ट आपको समझ में आएगा, ये मेरा दावा है आप लोग को। संख्या को बहुत ही गंभीरता से हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। लेकिन मैं आज की डेट में आपको बता दूं कि अगर आप पूरी गणित पढ़ेंगे कंपटीशन के लिहाज से, तो संख्याएं मुख्यतः हम तीन प्रकार की यहाँ पर प्रयोग में लाएंगे। मैं आपको अभी की जानकारी के लिए बता दूं, हालांकि यह कोई लॉजिकल बात मैं नहीं कह रहा हूं, यह प्रैक्टिकल बात कह रहा हूं जो हम लोग एक्चुअली प्रयोग करते हैं। हम संख्याएं जो फेस करेंगे वो मुख्यतः पूर्णांक संख्याएं होंगी। आप सब पूर्णांक के बारे में जानकारी रखते होंगे, इंटीजर जिसको कहा जाता है, जिसमें ना तो दशमलव लगा होता है ना वह संख्या भिन्न की तरह होती है, वह पूरी तरह से एक कंप्लीट संख्या, एक पूर्णांक संख्या होती है। आप दशमलव के साथ संख्याओं का प्रयोग देखेंगे जिसमें दशमलव लगा होगा, ऐसी संख्या है जिसे हम लोग जनरली कहते हैं एग्जाम के दौरान या पढ़ने के दौरान दशमलव वाले प्रश्न आगे टफ हो गया, भिन्न वाले प्रश्न आगे टफ हो गया। तो हमको भिन्न और दशमलव और पूर्णांक पर आधारित तीन प्रकार की संख्याओं का मुख्य प्रयोग यहाँ पर पूरी अंकगणित में करना होगा। प्रतीकों की बात किया जाए तो कई तरह के प्रतीक, जिसमें चार फंडामेंटल, जिसमें जोड़, घटाव, गुणा और भाग, साथ साथ ऑपरेटर्स बहुत सारे हैं जैसे कि इक्वल टू हैं, या बहुत तरह के ऐसे स्पेशल सिंबल्स है, खासकर हमारी मैथमेटिक्स में जब एडवांस पढ़ते हैं, जब बीज गणित पढ़ेंगे, रेखा गणित पढ़ेंगे, तो हो सकता है कुछ रिक्वायरमेंट हो, बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट यहाँ पर नहीं है, जैसे कि खासकर करड़ी बन जाएगा या इस प्रकार के कुछ स्पेशल सिंबल्स हमें यूज करने को मिलेंगे।
आपको पूरी अंकगणित में केवल इतने ही प्रकार की बातें करनी है, संख्या के ऊपर डिस्कशन करना है और प्रतीक के ऊपर डिस्कशन करना है। एक एक पहलू को हम कंप्लीट करते चले जाएंगे और जो मैं यहाँ पर आज आपको पॉइंट दे रहा हूं, हर पॉइंट आपके क्लास में एक एक करके डिस्कस किया जाएगा। अगर मेरे से कोई छूट भी जाएगा तो आप लोग के कमेंट बताएंगे सर ये छूट गया और हमको इसको भी कंप्लीट करना है क्लास में। तो आप देखिएगा तो आपके पास जैसे सबसे पहले, क्योंकि देखिए हमने कहा गणित संख्या पे डिपेंडेंट होती है, तो संख्याओं के ऊपर बहुत बड़ा रिसर्च किया गया, संख्याओं की एक बहुत बड़ी यहाँ पर डिटेल डिस्कशन की गई और पता चला कि संख्याओं से संबंधित कंप्लीट कॉन्सेप्ट ही पढ़ना हमारे लिए बहुत ही बड़ा टास्क है। संख्याओं का बृहद रूप अगर हम सीख जाए तो पूरी गणित ही सीख गए हैं। हम लोग बहुत कम सीख पाते हैं, बहुत कम बता पाते हैं। हम प्रयास बहुत करेंगे तो 60% 70% आपसे डिस्कस कर पाएंगे। ऑनेस्टली मैं बोल रहा हूं, यहां पर उड़ के बढ़ के बात करने की नहीं होती है। ऑनेस्टली मैं बता रहा हूं कि अगर मैं आपसे डिस्कस करूंगा तो 60 से 70% संख्याओं के बारे में डिस्कस कर पाऊंगा। हालांकि वह आपके लिए कंप्लीट होगा, वह बहुत होगा। आप उतने पर ही अगर फोकस करते हैं तो बहुत ज्यादा आप कंप्लीट करते हैं। हम परीक्षा को ध्यान में रखते हुए भाज्यता का नियम जो हमारे लिए खासकर आपकी परीक्षा जो आपके आपका कमीशन कराता है उस पर बहुत ही डिपेंडेंट है। अस्थानी जातीय मान, मैं आपको प्रश्न दिखाऊंगा किस प्रकार से आयोग में प्रश्न पूछा गया है। अस्थानी जातीय मान का जिसको लोग इग्नोर करते हैं, यह टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इकाई का अंक ज्ञात करना हर परीक्षा में पूछा जाता है। ट्रेलिंग विथ जीरो, अंत से शून्यों की संख्या गिनना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शेषफल को बिल्कुल इग्नोर नहीं किया जा सकता। शेषफल ज्ञात करना चाहे जिस प्रकार की संख्या हो, नंबर सीरीज, यह इस आयोग की सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है। हालांकि इसको दोनों में आप पढ़ेंगे, मैथ में भी पढ़ेंगे और रीजनिंग में भी पढ़ेंगे, तो दोनों प्रकार से संख्या सीरीज, नंबर सीरीज को आप लोग यहाँ पर संख्या श्रेणी को जरूर पढ़ेंगे। संख्या के जो और भी बीच के टॉपिक्स रहेंगे, जो बीच बीच के पहलू रहेंगे, चैप्टर पॉइंट टू पॉइंट पढ़ते समय हम उन सब के बारे में डिस्कशन करते रहेंगे। एक एक बात हम लोग कंप्लीट करते हैं। दूसरा और महत्वपूर्ण भाग जो कि यहाँ पर हमारी अर्थमेटिक का सबसे महत्वपूर्ण, सबसे गहन भाग होता है, वह आपका प्रतिशत होता है, जिसके पढ़ भर लेने से, और मैं यह बात ऐसे नहीं कह रहा हूं, यह बहुत ही हम ऑनेस्टली और बहुत ही मैं कॉन्फिडेंस के साथ कह रहा हूं कि प्रतिशत भर मैं आपको पढ़ाऊंगा। मैं इतना दावा कर रहा हूं आप लोगों से कि प्रतिशत भर, और प्रतिशत में भी बहुत ज्यादा नहीं, दो चीज, एक तो प्रतिशत की वृद्धि करना, कमी करना, दूसरा प्रतिशत के आधार पर दो चीजों के बीच तुलना करना। ना तो प्रतिशत से कोई प्रश्न छूटेगा, प्रतिशत के जितने भी पार्ट होते हैं, चाहे वह आपका आय व्यय हो, चाहे वह आपकी जनसंख्या हो, चाहे वह चुनाव का प्रश्न हो, चाहे एग्जाम का प्रश्न हो, चाहे जिस प्रकार का भी प्रश्न रहेगा, वही दो टॉपिक मैं आपको पढ़ाऊंगा और उसी पर मैं आप लोगों से काम करवाऊंगा। उसी पर दो लोगों दोनों से काम कर लेने से प्रतिशत पूरा कंप्लीट होगा, साथ साथ उसी पर लाभ हानि कवर होगा, नया नियम एक भी नहीं पढ़ना होगा, पूरा डिस्काउंट पढ़ना होगा, पूरा साधारण ब्याज, पूरा चक्रवृद्धि ब्याज आप कंप्लीट करेंगे। आपको एक से दो से ज्यादा कोई नियम पढ़ना ही नहीं होगा। हाँ, कॉन्सेप्ट जरूर आपको रिवाइज करना पड़ेगा, चीजों को अलग अलग एक्सप्लेन करना पड़ेगा, लेकिन सब कुछ इसी पर डिपेंडेंट होगा प्रतिशत। इसलिए हम लोग जनरली अर्थमेटिक की रूट, इसका बेस अर्थमेटिक का हम लोग प्रतिशत को मानकर चलते हैं।
आगे जो जो पढ़ते जाएंगे तो हम लोग सीखते जाएंगे। औसत एक बहुत महत्वपूर्ण भाग है आपके कमीशन के आधार पर। रेशियो एंड प्रोपोर्शन को भी हम उसी तरह से इंपॉर्टेंस देते हैं जैसे प्रतिशत को देते हैं। हम अभी ऐसे बहुत सारे टॉपिक, चाहे परसेंटेज का ही हम पढ़ेंगे, चाहे हम प्रॉफिट लॉस का पढ़ेंगे, वहां भी हम रेशियो आपसे प्रयोग करवाएंगे, वहां भी लासा मासा हम आपसे प्रयोग करवाएंगे। हालांकि यहाँ पर लासा मासा ही नहीं पढ़ेंगे, इसका अनुप्रयोग करना सीखेंगे, किस प्रकार से इसका शब्दों का प्रयोग करके यहाँ पर प्रश्न बनाए जाते हैं। तो आपको लासा मासा का पूरा अनुप्रयोग, रेशियो का अनुप्रयोग, रेशियो पर आधारित दो अन्य टॉपिक जो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, एक प्रश्न एक प्रश्न इसका कंफर्म मानिए आएगा। आयु संबंध हंड्रेड परसेंट आपकी परीक्षा में पूछा जाता है, चाहे जो भी परीक्षा आप फेस करते हैं। साझेदारी आजकल जरूर पूछे जाने लगा है। अनुपात आप जरूर यूज करेंगे किसी ना किसी चैप्टर में। औसत की तो बात ही छोड़ दीजिए, औसत तो इंपॉर्टेंट है ही है। लासा मासा का अनुप्रयोग हंड्रेड परसेंट एक प्रश्न आपको देगा। तो कहीं ना कहीं से जो तीन टॉपिक यहां पर लिखे गए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं आप, इसलिए इन टॉपिक्स को भी बहुत ही गंभीरता के साथ लेकर के हमें चलना है। दो बहुत महत्वपूर्ण भाग आप देखेंगे तो टाइम एंड वर्क, खासकर आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि टाइम एंड वर्क का एक प्रश्न हमारी परीक्षा में पूछा जाने लगा है या पूछा जाता है। टाइम एंड वर्क के जितने भी पार्ट हों, चाहे वह उनकी एफिशिएंसी पर आधारित हो, चाहे महिला पुरुष बच्चों के कार्य पर आधारित हो, चाहे दिन वेजेस मजदूरी के आधारित प्रश्न हो, या किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न हो, और इसी के पढ़ भर लेने से यह टॉपिक भी कंप्लीट होता है। हालांकि इसका भी प्रश्न आप लोगों को एग्जाम में दिखेगा, नल और टंकी का, जो कि पूरी तरह से टाइम एंड वर्क पे डिपेंडेंट है, इसलिए टाइम एंड वर्क पढ़ भर लेने से ये सब कंप्लीट अपने आप हो जाता है। इसी तरह से इससे रिलेटेड जैसे चाल दूरी समय की मैं बात करूं, चाल दूरी समय अपने में तो ठीक है, मेंसुरेशन में भी पूछा जाता है, हालांकि आपके यहाँ मेंसुरेशन नहीं दिया है, लेकिन हम जानते हैं कि मेंसुरेशन के बिना होगा नहीं, मेंसुरेशन भी टच्ड होगा, जो नहीं लिखा है मान के चलिए उसका भी प्रश्न आएगा, वो भले उतना उसने लिख दिया है, आप देख लीजिएगा इस चीज को, मैं अभी गारंटी के साथ बोल रहा हूं। चाल दूरी समय, चाल दूरी समय को हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे नावधारा के साथ और ट्रेन के साथ। आप एक एक चीज को गंभीरता से लीजिएगा, हर शब्दों को गंभीरता से लीजिएगा। नावधारा, ट्रेन और पूरा चाल दूरी समय, जिसमें हर प्रकार के टॉपिक इसमें कंप्लीट करे जाएंगे। आगे हम लोग यहाँ पर एक टॉपिक कवर करते हैं, एलिगेशन एंड मिश्रण, और यहीं से आपका द एंड हो जाता है अर्थमेटिक का, अंगणित का। अंगणित यहीं पे समाप्त होगी। जब अंगणित समाप्त होगी तो क्योंकि देखिए पहले क्या होता था कि अंगणित को ज्यादा प्रायोरिटी दी जाती थी, अभी भी दी जाती है, लेकिन अंगणित के साथ साथ एडवांस को इग्नोर नहीं किया जा सकता। इसलिए देखिए आपकी परीक्षा में साफ साफ उसने लिख करके भेज दिया है कि आपको रेखा गणित पढ़ना है और आपको बीज गणित पढ़ना है। तो इसलिए हम बीज गणित और रेखा गणित जो कि एडवांस का पार्ट होता था मेंसुरेशन के साथ, उसको यहाँ पर अलग अलग करके दिखाया गया है। तो बीज गणित को हम लोग यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे कि बीज गणित में क्या क्या हमको पढ़ना है। तो बीज गणित की बात किया जाए, सबसे पहले चीज सभी प्रकार की सर्वसमिकाएं, चाहे वह वर्ग पर आधारित हो, चाहे वह घन पर आधारित हो, किसी भी प्रकार की हो, किसी भी प्रकार के नियम जो आपको 20 से 25 फार्मूले यहाँ पर पढ़ाए जाएंगे, वह फार्मूले हम केवल लिखवाएंगे नहीं, उसको हम एक एक करके एक्सप्लेन करेंगे, समझाएंगे, उस पर आधारित हम नंबर्स को लेकर के आपको इसकी जानकारी देने की कोशिश पूरी करेंगे।
समीकरणों का विस्तृत स्वरूप, समीकरण जैसे मैंने स्टार्टिंग में भी बताया कि मैथ पढ़ना मतलब समीकरण पढ़ना, समीकरण ही मैथ को प्रमोट करता है। अगर देखा जाए तो किसी भी प्रॉब्लम को हल करने के लिए आप समीकरण डेवलप करते हैं। अब उस समीकरण की पूरी रूपरेखा यहाँ पर पढ़नी होगी कि कैसे समीकरण फॉर्म हुआ, अगर बना तो कैसे समीकरण आपका रैखिक कब कहलाया, द्विघात कब कहलाया, यह इसके बारे में पूरी जानकारी आपको समीकरण के दौरान समझ में आएगी। रैखिक भी पढ़ेंगे तो एक पदों पर आधारित पढ़ेंगे, दो पदों पर आधारित पढ़ेंगे। हालांकि द्विघात को भी दो पदों पर पढ़ा जाता है, लेकिन आपके सिलेबस में वो काम नहीं करता है। आपको द्विघात केवल एक पदों पर पढ़ना है, एक घात पर पढ़ना है, मतलब एक जो है आप पद के ऊपर कह सकते हैं, एक वेरिएबल के ऊपर यहाँ पर पढ़े, पढ़ेंगे। तो इस प्रकार से आपको रैखिक समीकरण और द्विघात समीकरण की पूरी जानकारी यहाँ पर इन समीकरणों के विस्तृत स्वरूप से आपको नजर आएगी। कुछ चीजें जैसे करड़ी का प्रयोग, बहुत सारे ऐसे प्रश्न होते हैं जिसमें सीक्वेंशियल रूट लगा होता है, रूट में इतना, रूट में इतना, रूट में इतना, गुणा हो, प्लस हो, माइनस हो, तमाम प्रकार की बातें। और आप लोग अगर आप जानते भी होंगे पब्लिक प्लेटफॉर्म पे जाके तमाम वीडियोस आप देख सकते हैं मेरी, जिसमें इस सब चीजों को पढ़ाया गया है। कुछ चीजें आपकी चीजें ऐसी हैं जो कि एक्सप्लेन की गई प्रमोशनल वीडियोस में, और वो सब चीजें आप करड़ी का प्रयोग इसमें समझ सकते हैं। समीकरणों को जो मैंने अभी डिस्कस किया उसका अनुप्रयोग, अनुप्रयोग का अर्थ होता है कि यहाँ पर वर्ड्स प्रॉब्लम जो कि ऐसे संबंधित शब्दावली पे आधारित होते हैं, जो क्वेश्चन आपके डिस्क्रिप्टिव होते हैं, उनके प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे। यह हो गया बीजगणित का रूप। अब बात आती है ज्योमेट्री या रेखा गणित की। तो मैं रेखा गणित की बात आपसे करता हूं कि रेखा गणित में क्या-क्या चीजें आपको पढ़नी होती हैं, किस प्रकार की बातें। सबसे पहले बात मैं रेखा गणित के बारे में थोड़ी सी बात आपको बता दूं। यह एक ऐसी अर्थ, एक ऐसी गणित है जो कि मेजरमेंट पे डिपेंडेंट है और यह हमारे जीवन की बहुत महत्वपूर्ण भाग है। हमारी लाइफ का हर एक सेक्शन रेखा गणित पर अगर देखा जाए तो एसोसिएटेड या डिपेंडेंट होता है। इसको पढ़ा ही कुछ इस प्रकार से जाता है, जियो प्लस मिट्रियान, मतलब जियो का अर्थ होता है अर्थ, पृथ्वी, मिट्रियान मीन्स मेजरमेंट, और यूक्लिड एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने अर्थमेटिक या ज्योमेट्री की यहाँ पर हमको जानकारी दी, इसलिए उनको फादर ऑफ ज्योमेट्री बोला जाता है। उन्होंने हमको, यूक्लिड ने बताया था ज्योमेट्री के बारे में, उन्होंने कहा था कि चाहे वो समतल सतह हो, चाहे वो स्पेस हो, चाहे वो समतल सतह हो, चाहे वो स्पेस हो, उसके हर एक पहलुओं को मेजर किया जा सकता है, मापा जा सकता है। और उसको मापने के लिए कुछ बेसिक इकाइयों की बात उन्होंने हमसे करी। उन्होंने हमसे बताया कि चाहे वह आपका समतल हो, मतलब बोर्ड हो, आपका डेस्क हो, मेज हो या पेपर हो, कहीं पर भी कोई चीज आप स्थापित कर सकते हैं। अगर जिस चीज को आपने स्थापित किया है, जिसकी अपनी ना तो कोई लंबाई हो, ना तो कोई चौड़ाई हो, और वह बेसिक इकाई हो ज्योमेट्री की, उसको हम लोग बिंदु कहते हैं। सबसे पहले ज्योमेट्री का पहला रूप बिंदु, जिसको पॉइंट कहा जाता है, उसको हम दिखाते हैं।
मैं केवल बिंदु नहीं, बिंदु की जितनी भी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन है वो मैं आपको दूंगा, और आप लोगों में से जो मुझसे पढ़े हो इसका, इसके बारे में अच्छी तरह से जानते कि चीजें आपको बताई गई हैं। रेखा, लाइंस, बिंदु से बिंदु को मिलाएंगे, बिंदु से बिंदु को मिलाएंगे तो रेखा बनेगी। रेखा को रेखा से ज्वाइन करेंगे तो कोण बनेगा, रेखा को रेखा से ज्वाइन करेंगे तो कोण बनेगा, और इन सब का प्रयोग करके एक आकृति, एक चित्र का निर्माण होगा। हालांकि चित्र को हम ऐसे नहीं छोड़ देंगे कि इतना हम आपको तीन प्रकार के चित्र बता के खत्म कर दें। जिस दिन चित्र मैं बताऊंगा उस दिन आपको ये समझ में आएगा कि चित्र एक्चुअली किस प्रकार से बनता है, चित्र का अप्रोच हमारी ज्योमेट्री में क्या होता है, कितने प्रकार के चित्र बनते हैं और क्या उनकी रूपरेखा होती है। हालांकि हमको जो पढ़ना है खासकर वो त्रिभुज पढ़ना है, सभी प्रकार के चतुर्भुज पढ़ने और वृत्त पढ़ने हैं और इनका कॉम्बिनेशन पढ़ना है। त्रिभुज, वृत्त और चतुर्भुज का कॉम्बिनेशन पढ़ना है, यह हमारी ज्योमेट्री का बेसिक अंग है, बेसिक भाग है। कुछ बातें लिखी नहीं गई हैं लेकिन हम जानते हैं कि उनके प्रश्न एग्जाम में आएंगे, इसलिए मैं आपको अभी से बता देता हूं, चाहे वह डीआई हुआ, आंकड़ों का आकलन आप सब अच्छी तरह से जानते हैं कि किसी एक अप्रोच पर, किसी एक फिगर के माध्यम से तीन से चार प्रश्न पूछे जाते हैं, कभी-कभी पांच प्रश्न, जो कि आपके बार ग्राफ पे डिपेंडेंट होता है आकृति, चाहे हिस्टोग्राम पे डिपेंडेंट, चाहे वह पाई चार्ट पे डिपेंडेंट, किसी भी प्रकार से। जैसे आप क्रिकेटर अगर खेलते हैं तो उनकी एनालिसिस करी जाती है, उनके रिकॉर्ड की, उनके परफॉर्मेंस की, उसी प्रकार से किसी भी प्रकार के डेटा की एनालिसिस हम लोग डीआई के माध्यम से करेंगे, डेटा इंटरप्रिटेशन जिसको हम लोग कहते हैं, आंकड़ों का आकलन जिसको कहते हैं, और उस आंकड़े को आकलित करके, उस आंकड़े का परीक्षण करके हम लोग तमाम प्रकार के प्रश्नों को हल करते हैं जो कि हमें यहाँ पर नीचे दिए गए होते हैं। एक इंफॉर्मेशन, एक डेटा की रीडिंग से आप तीन से चार प्रश्न आराम से हल कर लेते हैं। तो यह भले नहीं लिखा है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि परीक्षा का जो स्वरूप होगा उसमें प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे, वह कहीं ना कहीं से सिद्ध कर दिया जाएगा आयोग से कि यह इसका पार्ट है, इसलिए हम लोग छोड़ के नहीं चलेंगे। मैं यहाँ पर मेंसुरेशन नहीं लिखा हूं, लेकिन मैं आपको जरूर बताऊंगा मेंसुरेशन के बारे में भी, लिखा नहीं हूं लेकिन बताऊंगा जरूर। कुछ चीजें जरूर छोड़ के हम नहीं चल सकते हैं, जैसे एलिमेंट्री स्टैटिस्टिक्स है, सामान्य सांख्यिकी का पार्ट। हालांकि सांख्यिकी बहुत बड़ा विषय होता है, लेकिन सांख्यिकी भी हम आपको तीन से चार वीडियोस के या लेक्चर के माध्यम से हम आपको संपूर्ण सांख्यिकी की संपूर्ण जानकारी, जैसे वो माध्य के संबंधित हो, माध्यिका पर संबंधित हो, मोड पर संबंधित हो, इनके तमाम प्रकार के संबंधों को हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। यह हमारा फॉर्मेट है कोर्स का जो हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इस पूरी चीज को जो हम लोग यहाँ पर बैच के माध्यम से जब हम लोग यहाँ पर जुड़ते हैं तो बैच के माध्यम से आने के बाद हम हर एक टॉपिक को, आप सबको अच्छी तरह से पता है कि किस प्रकार से पढ़ा जाता है, जो लोग हमारे साथ जुड़े हैं वो लोग अच्छी तरह से जानते हैं। हर एक टॉपिक को जब पढ़ा जाएगा तो पूरी तरह से उसका एक कंप्लीट डिस्कशन, एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन हर एक टॉपिक के बारे में, जो कंप्लीट क्लास रहेगी on every topic, each topic, हर एक टॉपिक पर।
साथ साथ हम इसका खुद का हैंड रिटन नोट्स देंगे आप लोग को, हैंड रिटन नोट्स देंगे। हालांकि वो नोट्स हम नहीं लिखे होते अपने हाथ से, हमारे ही ऑफलाइन बैच के बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो कि इस टॉपिक को अच्छी तरह से लिखे होते हैं, हम उनमें से सेलेक्ट करके आपके आपके लिए प्रोवाइड करते हैं। क्योंकि आप हमारे ऑफलाइन स्टूडेंट नहीं होते हैं तो हम लोग उस तरह से चीज़ों को लिखवा नहीं सकते, इसलिए आपको हैंड रिटन नोट्स देते हैं, उसको आपको एनालिसिस करना है। साथ साथ हम हर क्लास में हर टॉपिक से संबंधित एक पीडीएफ प्रैक्टिस देते हैं, पीडीएफ देते हैं जो कि प्रैक्टिस के लिए रहती है, और वह प्रैक्टिस हम बोर्ड पर भी आपको सॉल्व करवाते हैं, क्लास में भी टॉपिक को समझाने के बाद करते हैं। तीसरी चीज, हम लोग यहाँ पर एक complete practice set, complete practice set जो कि आपका क्लास हर एक टॉपिक पर बेस्ड होता है, हर एक चैप्टर पर बेस्ड होता है, वो कंप्लीट चैप्टर पर डिपेंडेंट होगा। जब यह कंप्लीट हो जाता है पूरा का पूरा कोर्स, तो हम लोग टेस्ट सीरीज अनकर ऑर्गेनाइज करते हैं, जिसमें हर संबंधित, हर विशेष संबंधित पहलुओं को टच किया जाता है। ये चीज आपकी यहाँ पर पढ़ने के दौरान आपका पूरा कंप्लीट कोर्स रहेगा। दूसरी बात मैं एक और बताऊंगा, जब हम लोग इस कोर्स को स्टार्ट करेंगे तो यह कोर्स केवल और केवल BEO के लिए रहेगा। यह कोर्स किसी और विषय के और परीक्षा को कवर नहीं करेगा, क्योंकि हाँ, भले ही प्रश्न मैच कर जाएं, चीजें मैच कर जाएं, लेकिन हमारा पूरा ओरिएंटेशन BEO को लेकर रहेगा। किसी और प्रकार के कोर्स जैसे कि एसएससी की प्रिपरेशन, बैंकिंग की प्रिपरेशन, सीजीएल की प्रिपरेशन, किसी भी प्रकार की और प्रिपरेशन को टारगेट नहीं करेगा। यह हम पहले से टर्म्स एंड कंडीशन हम लोग इसको लेकर चलते हैं कि बाद में कोई ऐसी दुविधा, ऐसी कोई कंफ्यूजन ना हो। हाँ, हम इस वीडियो को बना रहे हैं, इस क्लास को ले रहे हैं, जिसमें मैंने इन सब चीजों की जानकारी दी। कुछ लोग इस तरह की बातों को बहुत ही मायने नहीं रखते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि रखना चाहिए। कभी-कभी हम लोग यहाँ पर कॉन्फिडेंस हमारा जब बढ़ता है तो हमें जाकर के कहीं ना कहीं से कोई एक बहुत बड़ा अचीवमेंट देता है। हम कभी किसी ऐसी स्थिति में रह करके तमाम उन प्रश्नों को इग्नोर कर देते हैं जो मुझे लगते हैं कि बड़े आसान हैं, हम इनको छोड़कर बढ़ जाएं। लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए। जो उन प्रश्नों को तो बहुत फोकस करना चाहिए जो आपको बहुत आते हैं। वही प्रश्न, एक आया प्रश्न तमाम प्रश्नों को आपके अंदर करने की क्षमता देता है। एक ना आता हुआ प्रश्न बहुत सारे आते हुए प्रश्नों को गंवाने की क्षमता दे देता है। इसलिए प्रश्न जो आता है उस पर तो खूब कॉन्फिडेंस करिए, जो नहीं आता है आपने उसको पढ़ लिया तो आपको केवल जानकारी मिलती है, जो आते हुए को हमने पढ़ लिया तो कॉन्फिडेंस देता है। और हम लोग यही प्रयास करेंगे कि जो आए या ना आए, किसी भी स्थिति में रहे तो हम लोग हर एक चीज को, हर एक पहलू को बड़ी गंभीरता के साथ टच करें। कुछ ना कुछ नया सीखने को जरूर मिलेगा, चाहे जो टॉपिक आप पढ़ेंगे, ये मेरा दावा है। आज हम इस क्लास को अगर ले रहे हैं तो कुछ बातें आपको हम जरूर कैलकुलेशन पर आधारित लेकर चलेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि जानकारी के साथ साथ यहां पर मैथ हम लोग जो पढ़ रहे हैं तो मैथ केवल जानकारी ही नहीं यहां पर मांगता है। बहुत सारे जानकार होते हैं लेकिन कंपटीशन में आने के बाद मैथ नहीं कर पाते हैं। बहुत सारे पीएचडी होल्डर्स होते हैं, मैथ पे रिसर्च किए होते हैं, लेकिन कंपटीशन में मैथ नहीं कर पाते हैं। समस्या उनकी यही रहती है, क्या रहती है? दो चीजों की। वो मैथ का मूल मंत्र है, एक आपकी स्पीड, दूसरी आपकी एक्यूरेसी, आपको क्योंकि आप कंपटीशन दे रहे हैं तो दोनों चीजों, दोनों चीजों का बड़ा ही मायने होता है। स्पीड की, स्पीड आपको करने की दर जो आपकी होती है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। हम लोग कभी-कभी लेकिन इस तरह के सिस्टम में बैलेंस नहीं बना पाते हैं, इसलिए स्पीड के चक्कर में हम एक्यूरेसी गंवा देते हैं और कभी-कभी हम बहुत एक्यूरेट करने के चक्कर में स्पीड गंवा देते हैं। ये आप पहलू आप इसको समझ सकते होंगे। मुझे बैलेंस बनवाना है दोनों चीजों में, हमें समय को भी फोकस करना है, मतलब स्पीड अप भी होना है और एक्यूरेट भी करना है, तब हम जाके सेलेक्ट होंगे, 100% परफेक्शन हमारे अंदर तब आएगा। आप इनमें से किसी एक चीज को बहुत अच्छा परफेक्ट करिए, दूसरी चीज को गंवा दीजिए, तो आप कंपटीशन क्वालिफाई करने के स्तर पर नहीं होंगे। इसलिए मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा बार-बार, दोनों का कोऑर्डिनेशन बना के चलिए, स्पीड डेवलप करिए विथ एक्यूरेसी डेवलप करिए, तब जाकर के हम लोग अच्छा कर पाएंगे, अच्छी तरह से परीक्षा में अपना पार्टिसिपेशन दिखा पाएंगे। हम सब इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं, जो प्रश्न होते हैं, प्रश्न में 20 से 25% ऐसे प्रश्न होते हैं जो देखते ही होने वाले होते हैं, मतलब आप आराम से कर सकते हैं। ऐसे ही 30 से 35% प्रश्न ऐसे होते हैं जिसमें आपको 20 से 25 सेकंड का समय लगता है। कुछ प्रश्नों में 1 से 2 मिनट का भी प्रश्न लग, समय लगता है, इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे कभी कोई कह देगा अरे हम इसको देखते ही उड़ा देंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है, देखना पड़ता है, करना पड़ता है, तब जाके चीजें सॉल्व होती हैं। इसलिए यहां पर गुमराह होने की बात नहीं होती है, हम लोग यहां पर सिंसियरिटी के साथ पढ़ेंगे, ना कि हवा हवाई में पढ़ेंगे। यह बात मैं आपको गंभीरता से कह रहा हूं। दूसरी बात, हम लोग यहाँ पर जैसे मैंने आपसे कहा कि कुछ चीजें हम आपको समझाते हैं आज की इस क्लास में जो आपकी परीक्षा के लिए बड़ा मददगार होगा और कहीं ना कहीं से उन सब चीजों को हम लोग यहाँ पर कंसीडर किए होंगे किसी ना किसी परीक्षा के माध्यम से। एक प्रकार की स्थिति जैसे जोड़ की है, आप सब जानते हैं कि यह आपके लिए भले ही मजाक का विषय होगा कि यहाँ पर जोड़ दिया गया है तो इसका मतलब जोड़ को तो हम अच्छी तरह से जानते हैं, ऐसा नहीं है। जोड़ को हम अच्छी तरह से जानते हैं या होना चाहिए आपके अंदर, आप सबको जोड़ आना चाहिए, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन तो हमें किसी भी हालत में कर लें, लेकिन हम इसको परीक्षा प्रयोगी कैसे बना सकें, एग्जाम में इसका कैसे हम यूज कर पाएं और किस प्रकार से ऐसे प्रश्नों को हल कर पाएं, मैं आपको बताना चाहूंगा। हम सब जब इसको पहले देखते थे तो इसके दिमाग में हमारे यही आता था कि चलिए सबको लिख डालिए, इंड डिजिट को काउंट करते जाइए, कैरी आता जाए, हासिल बनता जाए, हासिल बन करके जोड़ दें तो उत्तर आपके सामने हो जाएगा। बट ऐसा नहीं करना है आपको, आपको यहाँ पर थोड़ा सा अप्रोच लगाना है, थोड़ा कॉम्पिटिटिव काम करना है और कंपटीशन के लिहाज से अगर हम इसको करेंगे तो हम दूसरे तरह से इस प्रश्न को हल कर पाएंगे। मैं आपको दिखाता हूं। आप यहाँ पर सबसे पहली चीज मैं आपको बताऊं, आप भूल जाइए कि हम एंड से करेंगे, भूल जाइए कि हम डायरेक्ट लिख करके सब कुछ करेंगे, हम प्रारंभ से करेंगे। हालांकि हम प्रारंभ के बाद भी आपको कुछ ऐसे स्पेशल ट्रिक्स बताएंगे जिससे कि आप जल्दी से करने की क्षमता आपके अंदर आएगी। प्रारंभ से करने में बड़ी आसानी है। क्यों आसानी है? क्योंकि सब चार-चार डिजिट के नंबर हैं।
आप इन सभी नंबर्स को हम लोग जब इसको करते हैं तो ऐसे सिखाया जाता है कि आप इसको इस तरह से मत सोचिए, आप ये सोचिए कि ये कुछ ऐसे मनी से रुपी हैं, पैसे हैं जो आपके अकाउंट में कोई भेज रहा है और ये बहुत ही सेंसिटिव है। अगर किसी भी प्रकार की कोई लूज हुई, कोई भी लूज पास आया तो यह बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम जनरेट कर देगा। इस तरह से प्रॉब्लम से बचने के लिए बहुत ही सिंसियरिटी से ऐसे प्रश्नों को हल करना है, यह बताया गया। आपको अकाउंट काउंट करके बताना है। तो मेरे अकाउंट में किसी ने, हम पूरा नहीं पढ़ेंगे, हम कहेंगे मेरे अकाउंट में किसी ने नौ हजार डाला, हम नौ हजार, हम इस प्रश्न को करेंगे तो करने के दौरान मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि आपको पेन नहीं उठाना पड़ेगा। आपको बस हम आपको समझाने के लिए हर हो सकता है कुछ डिजिट यहाँ पे राइट करें, लिखें, लेकिन आपको प्रश्न उठाने, पेन उठाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप देखिए नौ हजार मेरे अकाउंट में किसी ने डाला, दो हजार डाला तो नौ दो ग्यारह हजार मेरे अकाउंट में हो गया, तीन हजार और डाला तो ग्यारह तीन चौदह हजार मेरे अकाउंट में हो गया, आठ और पड़ा तो मेरे अकाउंट में कुल बाईस हजार रुपए हो गया। बाईस हजार मेरे अकाउंट में आ चुका है। आप चाहें तो लिख दीजिए यहाँ पर, ना भी लिखेंगे तो भी काम चल जाएगा। फिर मेरे अकाउंट में देखिए पैसे अब आएंगे, आठ सौ आया, नौ सौ आया, तो आठ सौ नौ सौ कितना होता है, सत्रह सौ मेरे अकाउंट में आ गए, सत्रह चार इक्कीस सौ हो गया, इक्कीस दो तेईस सौ हो गया, जिसका मतलब होता है दो हजार तीन सौ। दो हजार तीन सौ का मतलब बाईस पहले से आ चुका है, दो हजार जोड़ेगा तो चौबीस हजार तीन सौ होगा। मैं इसको दो हजार तीन सौ कहिए तो ऐसे लिख देता हूं। आपको दिमाग में रख लिया कि चौबीस हजार तीन सौ हो चुका है। फिर देखिए मेरे अकाउंट में किसी ने तीस रुपए डाले, किसी ने पचास डाले, अस्सी हो गया, किसी ने बीस और डाल दिया, सौ हो गया, किसी ने साठ डाल दिया, तो एक सौ साठ हो गया। तो जो मेरे अकाउंट में कुल चौबीस हजार तीन सौ था, अब चौबीस हजार चार सौ साठ हो गया। चौबीस हजार चार सौ साठ इसलिए हो गया क्योंकि एक सौ साठ और आ गया है। तो एक सौ साठ हम यहां पर लिख भी देते हैं और चौबीस हजार चार सौ साठ मेरे दिमाग में भी चल रहा है। दूसरी बात लास्ट में आइए, लास्ट में देखिए किसी ने चार दिया, किसी ने छह दिया, मतलब दस रुपए दिए, किसी ने पांच दिया पंद्रह हो गया, किसी ने सात दिया बाईस हो गया। तो बाईस अगर हम लोग साठ में जोड़ेंगे तो बयासी होता है, बाईस अगर साठ में जोड़ेंगे तो बयासी, चौबीस हजार चार सौ बयासी यहां पर भी आप लिख सकते हैं। और आप जोड़ेंगे तो आपको हासिल नहीं नजर आएगा। सबसे बड़ी खासियत यहां पर देखिएगा, हासिल नहीं नजर आएगा। चौबीस हजार चार सौ बयासी आपके इस प्रश्न का उत्तर आपको प्राप्त हो जाएगा। एक मैं और आपको जानकारी दे देता हूं, इस तरह के प्रश्नों को हल करने के दौरान आपको बस इतना दिमाग लगाना है। क्या दिमाग लगाना है? एक होता है डिजिट सम, जिसको डिजिटल सम हम लोग कहते हैं। हम इस डिजिट सम के माध्यम से ऑप्शन की मदद से भी प्रश्न को हल कर सकते हैं। हमें जरूरत ही नहीं किसी भी प्रकार के और अप्रोच की, हम डायरेक्टली बिना कैलकुलेशन के ही ऐसे प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं। डिजिट को जोड़ना है, सिंगल डिजिट में बनाना है। कैसे बनाएंगे देखिएगा, हम पहले ऐसे जोड़ेंगे, ध्यान दीजिएगा, नौ आठ सत्रह, सत्रह का मतलब भी एक और सात, ध्यान देते जाइएगा तो समझ में आएगा। नौ आठ सत्रह, सत्रह का मतलब एक और सात आठ, आठ हो गया, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह का मतलब एक एक दो, दो चार छह, तो इसका डिजिट सम हो गया छह।
फिर ध्यान दीजिए, नौ आठ सत्रह, अब चाहे तो आप डायरेक्ट जोड़ दीजिए, जैसे नौ आठ सत्रह, तीन बीस, बीस चार चौबीस, चौबीस का मतलब चार और दो छह। चाहे आप सिंगल सिंगल करके चलिए, चाहे आप कंबाइन वे में चलिए, सिंगल डिजिट में टर्म्स को लिखना है। अगर कहीं पर ग्यारह हो रहा है तो उसको हम दो मानेंगे, पंद्रह हो रहा है तो छह मानेंगे। आगे देखिए, नौ दो ग्यारह, ग्यारह का मतलब दो, दो पांच सात, सात छह तेरह, तेरह का मतलब चार, यहां पर चार लिख दीजिए, यहां पर चार लिख दीजिए। आगे बढ़िए, चार तीन सात, सात दो नौ, नौ पांच चौदह, चौदह का मतलब पांच, पांच लिख दीजिए यहां पर। आठ दो दस, दस का मतलब केवल एक, एक छह सात, सात सात चौदह का मतलब पांच लिख दीजिए। अब सभी को एक बार जोड़ दीजिए क्योंकि बीच में प्लस है, छह चार दस, दस का मतलब केवल एक, एक पांच छह, छह पांच ग्यारह, ग्यारह का मतलब दो, पूरे नंबर का डिजिट सम दो हुआ। और यह मेथड इतना कारगर है कि आप कोई भी मैथ का समीकरण बना लीजिए, सब में काम करेगा। जो समीकरण का डिजिट सम होगा वही आंसर का भी डिजिट सम होगा। जोड़ के देख लीजिए, चार दो छह, छह चार दस का मतलब एक, एक आठ नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह का मतलब दो। आपके ऑप्शन में वही ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर देना जिसका डिजिट सम दो आता हो। तो आप डायरेक्टली यहां पर इस प्रश्न का उत्तर बता सकते हैं बिना किसी के। मुझे लगता है जो गंभीरता से देखे होंगे उनको समझ में आ गया होगा, जो नहीं देखे होंगे मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा एक बार रिपीट करके देखेंगे तो आपको चीजें स्पष्ट हो जाएंगी, समझ में आ जाएगी कैसे क्या दिया है, क्या कहना चाहता है। ऐसा प्रश्न भी मिलेगा। ऐसा प्रश्न मिला तो क्या हम इसको जो है दो बार घटाएं जोड़ें, ऐसा थोड़ी करेंगे। कभी-कभी हमारे दिमाग में हम लोग जब इसको बेसिक पे फेस करते थे तो कहते पहले इसको इसको जोड़ दो, इसको इसको जोड़ दो, फिर घटा दो, उत्तर आएगा। ऐसा कुछ नहीं करना है। डायरेक्ट वही अकाउंट वाला स्कीम अप्लाई करिए या तो डिजिट सम का अप्रोच अप्लाई करिए। अकाउंट वाला अप्रोच अप्लाई करिए तो आप कहेंगे मेरे अकाउंट में किसी ने आठ हजार डाला लेकिन चार हजार निकाल भी दिया तो बचा चार हजार। पहले आठ आया, चार गया, चार बचा, चार में पांच फिर आया, नौ हुआ, नौ से तीन गया तो बचा छह हजार। छह हजार मेरे अकाउंट में हुआ। फिर देखिए सात हजार किसी ने अकाउंट में डाला, दो हजार निकाला, पांच हजार, सॉरी सात सौ डाला, दो सौ निकाला, पांच सौ, पांच सौ में तीन सौ जोड़ा आठ सौ, आठ सौ से दो सौ निकल गया छह सौ। देखते जाइएगा। फिर देखिए साठ डाला, साठ निकाला, खत्म कहानी। बीस डाला, दस निकाला, दस बचा, ठीक है। फिर देखिए पांच डाला, पांच निकाला, खत्म, पांच डाला, तीन निकाला, दो, उत्तर हो गया छह छह एक दो। छह छह एक दो पहला ही ऑप्शन इस प्रश्न का उत्तर है। अब आप बताइए क्या डिजिट सम से नहीं कर सकते? उससे भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? देखिए ध्यान से, आठ सात पंद्रह, पंद्रह का मतलब एक पांच छह, छह छह बारह का मतलब तीन, तीन पांच आठ, इसका डिजिट सम हुआ आठ। चार दो छह, चार दो छह, छह छह बारह, बारह का मतलब तीन, तीन पांच आठ, इसका भी आठ। पांच तीन आठ, आठ दो दस, दस का मतलब एक, एक पांच छह, तीन दो पांच, पांच एक छह, छह तीन नौ। देखिए तीन दो पांच, पांच एक छह, छह तीन नौ, यहां पर हुआ नौ। अब देखिए ये तो इससे खत्म हो गया, छह में से नौ निकला तो तीन हो गया, लेकिन ऋण में हुआ है। अब आप थोड़ा सा मैच करिएगा, देखिए अगर समझ में आ जाएगा। छह छह बारह, बारह का मतलब क्या, तीन, तीन एक चार, चार दो छह। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, कभी भी अगर नेगेटिव आएगा तो उसको आपको नौ में से घटा देना होगा। कभी भी अगर नेगेटिव रिजल्ट आता है तो उसको नौ में से घटा दीजिए तो आपको सही सही पॉजिटिव रिजल्ट यहां पर प्राप्त हो जाएगा। तो छह देखिए आपका मैच कर गया। तो जब कभी भी ऐसी स्थिति आए, नेगेटिव रिजल्ट आए, तो उसको आप क्या करिए कि नौ में से घटा दीजिए कभी भी, तो आपको उत्तर सही सही पॉजिटिव में प्राप्त हो जाएगा। जब ऐसी सिचुएशन आए तो आपको इस प्रकार से फेस करना। समझ में आ रही होगी बातें। आगे बढ़ेंगे, कुछ और बातें आपसे शेयर करें, कुछ और प्रकार के। जैसे एक प्रश्न देखिए, बड़ा कॉमन, बड़ा ही यूजफुल, ऐसा प्रश्न भी आपको मिलता है और देखने के बाद करने की क्षमता हमारे अंदर होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? सबसे पहले देखिए, जैसे हम इस तरह का नंबर अगर देखेंगे, हम ऐसे प्रश्न को अगर हल करना चाहें तो क्या हल कर पाएंगे, ध्यान दीजिएगा। आपको कहीं भी ऐसा लिखने की आवश्यकता नहीं है, ऐसा हमें लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है, नहीं है। सिंपली इसको एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, एक दो तीन चार और पांच कह सकते हैं। इसका उत्तर एक दो तीन चार और पांच हो जाएगा। ऐसा प्रश्न पूछा जाता है। डायरेक्ट आप लोग अगर ऐसे डिजिट के हिसाब से, नंबर के हिसाब से एक एक लिखा हुआ है, एक डबल एक ट्रिपल एक, four times one, five times one, you just get the answer one two three five, just counting the number. जो हमारे पास नंबर्स है उनको हम काउंट कर देंगे, वही आपके उत्तर हो जाएंगे। तो एक दो तीन चार पांच सही इस प्रश्न का उत्तर आपको मिलेगा। वही सेम टू सेम देखिए डिजिट है, बस प्रॉब्लम यहां पर है कि दशमलव लग गया। कुछ लोग इसको देखकर कंफ्यूज होंगे कि दशमलव में हम चीजों को रेट करें, ऐसा नहीं है, दशमलव में तो करा जाएगा बट फॉरवर्ड वे में नहीं किया जाएगा, क्योंकि आप जब दशमलव की चीजों को लिखते हैं तो कुछ इस प्रकार की बातें यहां पर सामने आती हैं, ऐसी चीजें हमारी जनरेट होती हैं। तो इसको जब हम लिखेंगे तो 0.4321 आएगा। कंफ्यूजन में 0.1234 नहीं लगा देना है। इस प्रश्न का उत्तर हमें उल्टा लिखकर दिखाना होगा, 0.4321 लिख करके दिखाना होगा। जब प्रॉपर इंटीजर में अगर यही होता तो 1 2 3 4 होता, दशमलव के साथ है तो 0.4321 के रूप में इसको लिख करके दिखाया जाएगा। ठीक है, अब देखिए कुछ और इसके यूजेस आपको समझ में आएंगे। जैसे कि मान लीजिए यह नंबर हमें कैलकुलेशन के लिए मिला, यह नंबर हमें कैलकुलेशन के लिए मिला, हम तुरंत ही इस प्रकार के नंबर में देखिए तीन कॉमन कर सकते हैं। तीन कॉमन करते ही स्थिति क्या होगी बताइए, वन होगी, डबल वन होगी, ट्रिपल वन होगी, फोर टाइम्स वन होगी। अब हालांकि इसको मुझे एग्जाम में लिखने की आवश्यकता नहीं है, हमें तो एग्जाम में बस ऐसे ही तीन गुणे एक दो तीन चार लिखना है। आप समझ गए होंगे क्यों एक दो तीन चार लिख रहे हैं, क्योंकि एक होगा, डबल एक होगा, ट्रिपल एक होगा, फोर टाइम्स एक होगा, तो आपको उत्तर एक दो तीन चार तो मिल ही जाएगा। बस एक दो तीन चार से तीन को गुणा करिए, तीन चौके बारह, तीन तिया नौ एक दस कैरी एक, तीन दूना छह एक सात, तीन एक के तीन, तीन सात जीरो दो। अब आप डिजिट सम भी अगर करके मैच करा दीजिए तो उत्तर आपको मैच कर जाएगा।
मैंने कहा कि बस कुछ नहीं, आपको तीन गुणे एक दो तीन चार कर देना था, जैसे सेम टू सेम गुणा वहाँ पर किया, तीन चौके बारह, तीन तीन नौ दस, तीन दूना छह एक सात, तीन एक के तीन, उत्तर आपका सैंतीस सौ दो यहाँ पर बनकर आएगा। यह बातें समझ रहे होंगे आप लोग। इसी तरह से अगर दशमलव में यही चीज होता तो सेम टू सेम हम लोग यहाँ पर लिखते तीन गुणे point four three two one, four three two one, simple सा गुणा करिए, तीन हुआ, तीन दूना छह हुआ, तीन तिया नौ हुआ, तीन चौके बारह हुआ, one point two nine six three आपके सामने बन गया, one point two nine six three the right answer of this question. यहाँ पर सिंपल सा आपको समझना भर है केवल कि क्या चीजें अप्लाइड हो रही हैं, उत्तर आपके सामने आपको प्राप्त हो जाएगा। आगे देखिएगा, जैसे इस प्रकार की भी स्थिति आती है, आप देखिए यहाँ पर एक एक डिजिट हर संख्या में बाहर है, बट हम एक बहुत अच्छी बात यहाँ पर फील कर रहे हैं, सब में सेम बाहर है, सब में सेम बाहर है। ये बहुत अच्छी बात है कि अगर सब में सेम बाहर है तो हम उसको बहुत अच्छे से रिएक्ट कर पाएँगे और बहुत अच्छी तरह से इस पे रिस्पॉन्स कर पाएँगे। आप देख लीजिए छह कितनी बार बाहर है, एक दो तीन चार बार बाहर है, तो छह चौके चौबीस तो आप ऐड कर लीजिए, रख लीजिए अपने पास। छह चौके चौबीस तो हमने रख लिया अपने पास, बट इसके बाद अगर सोचेंगे तो point six, point double six, point triple six, point four time six आपको दिया गया है, तो आप उसको लिख सकते हैं छह गुणे point four three two one, four three two one. आप इसको गुणा कर दीजिए, छह एक के छह, छह दूना बारह, कैरी एक, छह त्रिक अठारह, एक उन्नीस, कैरी एक, छह चौके चौबीस, एक पच्चीस, दशमलव यहाँ लगा, चौबीस में दो जुड़ा तो छब्बीस दशमलव पांच नौ दो छह उत्तर आपका बन गया। छब्बीस दशमलव पांच नौ दो छह आप डिजिट का सम भी करके ज्ञात कर सकते हैं। देखिए कैसे किया, सबसे पहली चीज सभी छह को जो बाहर बाहर हैं वो क्योंकि पूर्णांक हैं उनको तो डायरेक्ट हम काउंट करेंगे छह चौके चौबीस, बाकी जो दशमलव के साथ डिजिट्स लगे हुए हैं उनको सिंपली हम मल्टीप्लाई करके यहाँ पर छह गुणे point four three two one लिख देंगे और जो चीज बचा उसको हम सिंपल सा जोड़ेंगे तो उत्तर आपके सामने यहाँ पर चौबीस दो छब्बीस दशमलव पांच नौ दो छह के रूप में बन जाएगा। भिन्न का भी प्रयोग इस तरह के प्रश्नों में किया जाता है और ऐसे प्रश्न पूछे गए एग्जाम में, आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगी बातें। ऐसे देखिए, अब आपको देखिए एक प्रकार का जैसे प्रश्न आया, इसको देखने से पहले, इसको करने से पहले मैं आपको एक जानकारी दे दूँ। कभी अगर जैसे पांच सही एक बटा दो लिखा है तो गलती से भी मत सोचना कि पांच गुणे एक बटा दो है, हम लोग ऐसा सोचेंगे तो गलत। आप इसका मतलब ये दिमाग में रख लीजिए कि यह पांच प्लस एक बटा दो है, पांच प्लस एक बटा दो। कुछ लोग सोचें, इसमें बहुत सारे लोग गलतियाँ कर देते हैं कि एक बटा दो उनके दिमाग में कॉमन ले लें। भाई कॉमन क्यों ले लेंगे, क्या गुणा थोड़ी है? गुणा होता तो कॉमन लेते ना, गुणा नहीं है, सब जुड़े हैं, यहाँ बीच में प्लस है, यहाँ भी बीच में प्लस है, यहाँ भी बीच में प्लस है, यहाँ भी बीच में प्लस है। तो इसका मतलब अगर सब जुड़े हुए हैं तो आप यहाँ पर ये दिमाग लगा सकते हैं कि सबका पूर्णांक क्या है, एक है, डबल एक है, ट्रिपल एक है, फोर टाइम्स एक। अभी इसका उत्तर कर चुके हैं एक दो तीन चार।
बाकी आधा आधा एक, आधा आधा एक, एक एक दो, दो ले आकर जोड़िए 1236। ये आ चुका है एग्जाम में, परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है, इसलिए मैंने इसको रखने की कोशिश करी कि आपको इस तरह से इसका उत्तर देना है। अभी ऐसी बहुत सारी ट्रिकी अप्रोच होती है, चाहे भिन्न से संबंधित हो, चाहे दशमलव से संबंधित हो, चाहे वर्ग करने से संबंधित हो, चाहे घन करने से संबंधित हो, वर्गमूल करने से हो, घनमूल करने से हो, हर एक पहलू आपको टच करने की कोशिश हम पूरी करेंगे। आज एक डमी क्लास है, एक स्टार्टिंग क्लास है, जिसमें आपको कुछ इंफॉर्मेशन देने के मूड से क्लास को बनाई गई है। नेक्स्ट क्लास जैसे ही मिलेगी, हम शुरुआत पहले पॉइंट से करेंगे, लेक्चर नंबर वन से, जहां से हम आपको नंबर सिस्टम, संख्या पद्धति जो बेसिक है, जहां से जो शुरुआत मैथमेटिक्स की, वहां से हम आपको शुरू करके दिखाएंगे और पूरी उम्मीद करेंगे कि आपको वह चीज बहुत अच्छे समझ में आएगी। विश्वास है, बाकी आपकी आ, भी यहाँ पर नज़रिया भी बहुत मायने रखता है, इसलिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग नेक्स्ट क्लासेस को भी अच्छी तरह से इसी तरह से रिस्पॉन्स करिए, जैसे इसको आप लोग अगर कर रहे हैं उसी तरह से अगली क्लास को भी रिस्पॉन्स करेंगे तो आपको हम श्योरिटी दे रहे हैं बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो अब समय नहीं जाया करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में अगले वीडियो में अगली क्लास की, अगली मैथमेटिक्स की क्लास के साथ। धन्यवाद।